नमस्कार मैं हूँ प्रसून मुद्दा के इस खास बुल्टेन में चर्चा आज कॉंग्रेस के गड़ अमेठी और राइबरेली की जहां प्रियंका गाधी ने चुनावी समर में उतारने से इंकार कर दिया है वहीं राहुल गाधी ने भी अमेठी को छोड़ दिया है राहुल गाधी राइबरेली से लोकसभा में अपनी दावेदारी ठोकेंगे पहले भी कई मीडिया रिपोर्ट के मताबिक राहुल और प्रियंका दोनों ही परिवारी गड़वाली सीटों से चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे राहुल के अमेठी छोड़े पर पीम मोधी और इसमिती इरानी ने क्या कहा सबसे पहले आपको सुनाते हैं मैंने पहले ही बता दिया था कि सहाँ जादे वाइनाड में हारने वाले हैं और हार के डर से जैसे ही वाइनाड में मतदान समापत होगा वो दिसरी सुरीट खोजने लग जाएंगे और अब दूसरी शीट पर भी उनके सारे चेले चपटे कह रहे ते हमेठी आएंगे अमेठी आएंगे लेकिना मेठी से भी इतना डर गए इतने डर गए वहां से भाग कर अब राइबरली में खोज रहें रास्ता ये लोग गुम गुम कर सब को कहते हैं डरो मात मैं भी आज उन्हें कहता हूँ और बड़े जी भरके कहता हूँ अरे डरों बात भागों मत और आज मैं एक और बात कहूंगा कॉंग्रेस इस बार पहले से भी कम सीटों पर सिमटने जा रही है मेहमानों का स्वागत है हम लोग अतितियों के स्वागत में कोई कसर छोड़ेंगे नहीं इतना ही कह दूं कि अमेठी से गांधी परिवार का ना लड़ना इस बात का संकेत है कि कांग्रेस पार्टी चुनाओं में एक वोट पढ़ने से पहले ही अमेठी से अपना हार स्विकार कर चुकी है क्योंकि अगर उन्हें लगता कि यहां जीत की कोई भी गुंजाइश है तो वो यहां से लड़ते अपने प्रॉक्सी को ना लड़ते तो सबसे पहले चर्चा करते हैं अमेठी की अमेठी लोगसभा सीट से 2004-2009-2014 में राहूल गादी ने जीत हासिल करने में काम्याबी पाई वहीं 2019 में उन्हें भाजपा प्रश्यासी इस्मृती इरानी से हार का साबना करना पड़ा अमेठी में 2019 में मामला फस्ता देखकर राहूल गादी ने केरल की वाइनाट सीट की तरफ रुक करी किया और जीत हासिल की लोगसभाद चुनाव 2024 में भी वाइनाट से वे चुनावी मैदान में हैं हाला कि इस बार उन्हें इस सीट पर मार्चवादी कमिश्ट पार्टी से कड़ी टक्कर का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में कॉंग्रेस राहूल के लिए राय बरेली की सीट को सुरक्षित मान रही है अमेठी में इस बार गाधी परिवार ने अपने वफादार किसोरी लाल सर्मा को उतारा है जो इंद्रा गाधी के समय से ही पीएम संसदी छेत्र को सवारने का काम करते रहे है अमेठी 2019 से पहले कॉंग्रेस का गड़ मानी जाती रही है 1967 से हुए आम चुनाओं में तेरा बार कॉंग्रेस जीती दो बार बीजेपी ने यहां से जीत हासिल की अमेठी लोक्सभास सीट पर 1980 में संजय गाधी ने चुनाओं जीता 1984, 1989, 1991 में पूर पियम राजु गाधी ने जीत दर्ज की 1999 में सोनिया गाधी अमेठी से चुनाओं लड़ी और जीती भी 2004, 2009, 2014 में राहुल गाधी यहां से लगातार जीत कर संसत पहुशे 2019 के चुनाओं में विजेपी की इस्मृती रानी से उन्हें हार का सामना करना पड़ा अब बात राय बरेली की इस सीट से जीत्ती आ रही सोनिया गाधी रास सभाप पहुश चुकी हैं इससे पहले भी सोनिया गाधी अपने बेटे राहुल गाधी के लिए अमेठी की सीट को छोड़कर राय बरेली सिफ्ट होई थी राय बरेली की बात करें तो 1999 में सोनिया गाधी अमेठी से चुनाव लड़ी और जीती भी इसके बाद सुनिया गाधी राय बरेली से चुनाव मैदान में उतरने लगी सोनिया गाधी 2004, 2009, 2014 और 2019 में लगातार सांसत चुनी जाती रही 2024 में सोनिया गाधी कारा सभा में प्रवेश हुआ जिसके बाद राय बरेली से राहूल गाधी अब भर रहे हैं हूंका आपको इसके साथ बता दे कि प्रियंका इस बार लोग सभा चुनाओं नहीं लड़ेंगे कारण बताया जा रहा है कि पहले प्रियंका गाधी सुभाविक तोर पे राय बरेली से चुनाओं लड़ना चाह रही थी लेकिन जब राहूल की दाज़िदारी सीट पे हुई तो प्रियंका गाधी ने भी अमेठी जाने का कोई जोखिम नहीं लिया इसके साथ कई चीजे अपने आप सामने आ रही हैं कि क्या अमेठी राहूल गाधी के लिए सही सीट नहीं थी या राहूल गाधी अमेठी में अपना आत्मिस्वास खो दिये हाला कि ऐसी ख़बरे आ रही थी कि सोनिया गादी चाहती थी कि प्रियंका गादी और राहुल गादी दोनों राय बरेली और अमेठी से चुनाव लड़ें लेकिन प्रियंका गादी की पहली और अंतिम पसंद राइबरेली थी लेकिन राइबरेली से जब मामला नहीं बना तो उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया वहीं राहूल गादी ने राइबरेली से परचा दाखिल कर रहे हैं और वहीं कॉंग्रेस के उमिद्वार होंगे अब कॉंग्रेस आखिर ऐसा फैसला कैसे कर ली कि अमेठी को उन्होंने अपने एक विश्वास पात्र के हाथों सौब दिया क्या अमेठी को लेकर कांग्रेस में आत्मिस्वास नहीं है या इसके अलावा भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि अमेठी छोड़ने की वज़ा क्या थी हमारे साथ मौझूद है इसी पर चर्चा के लिए राकेश पुद्दार प्रवक्ता बीजेपी रोहन सिंग प्रवक्ता कॉंग्रेस दिलिप यस्वर्धन राजनीतिक विशले सक पहला सवाल रोहन सिंग जी से रोहन सिंग जी अमेठी को लेकर आत्मिस्वास क्यों नहीं दिखा गाधी परिवार में अमेठी को लेकर आत्मिस्वास है कि नहीं विश्वास है इसका आकलन यहाश चूडियों में बैटकर नहीं किया दो अमेड़ी गी जिसके लेकी एक बड़ी खबर आरे राहूल गादी नौमनेशन कर रहे हैं रायबरेली में जाकर उनके साथ मलिका अरजुन खडगे जी मौझूद है सोनिया गादी जी मौझूद है प्रियंका गादी जी भी मौझूद है देखिये आप सीधी तस्वीरे मौके पे मौझूद हैं आप एक तस्वीरे देखकर समझ सकते हैं कि राहूल गादी ने अपना नमांकन दाखिल कर दिया है अब वह वापस पलट रहे हैं हाला कि मलिगार जुन जी उनको खड़े रहने के लिए बोल रहे हैं लेकिन गादी परिवार और मलिगार जुन खड़गे जी चले गए हैं अधिकारियों ने उनको कहा है कि आप अकेले मौझूद रहिए और बाकी लोगों को बैठने के लिए बोलिए इसके बाद गादी पर कर भी आत्मिस्वास क्यों नहीं दिखा हम बताया तो कि अमेर्टी क्यों लेकर आत्मिस्वास है कि नहीं है यह स्टूडियो के दूगेट में नहीं तैय हो पाएगा वो सड़के मैदान पर गावों की में कजबों में तैय होगा रही बात इसकी कि राहूल गांडी जी ने रा राइबरेली उनकी परिवार के जिसे मा रासभा में है उमर की वज़ा से वो उनकी कांसिट्विंसी है तो उनकी जिम्मेदारी थी कि उसकी को देखें इसलिए उन्होंने रायबरेली से लड़ना चुना एक आदमी तीन चार चार जगा उसको लड़े रही बात केहल सर्मा कि हल सर्मा जी को हमेटी में हर पोई आदमी उनको जानता मेटी रायबरेली विएक्टी कंसिट्विंसी है यहां का आदमी अधार कार्ड लेके चला जाता ता सिव अपना और दिल्ली में जहां पर जाना ओता सिभा अधार कार्ड दिखाना होता था वैसा दौर रहा है उनक मेहनत प्रयास और पंजाब से आखके उन्होंने पूरा जीवन ही राइबरेली अमेठी में खपा दिया अवद की धर्ती को पैचानते समझते हैं अब उनको मौका मिला है पार्टी उनको ने उनको जम्मेदारी दी है और छेतर की जनता के पास भी यह मौका है कि जिस आदमी इतने सालम की सेवा की है उसका वह उनको अपना फर्ज अदा करें और यह जनता की तो जनता क्यों राहुल गादी की उमिद्वारी मांग रही थी आपके तमाम कार करता राहुल गादी के लिए प्रदर्सन कर रहे थे उनकी उमिद्वारी के लिए अरे राहुल गादी लड सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि दोगों की मंसा आप दिश सकते हैं कि इस तरह ही केरल में गए वाइनार से चुनाव लरे एक तरफ और तो कौमनी पार्टी देश के अंदर बिहार के अंदर गठवंदन में हैं लेकिन वहां पे डी राजा की पत्नी एन राजा इनको चुन कि अंदर कर रहे हैं लेकिन वही बात रही हम लोगों ने हराया पिछली बार इस बार भी राजा पार्टी राइबरेली से इनको हरा के दुबारा इनके जुद वहां पहुंचाने का काम करेंगे उसकाम पर हम लोग के अदर के मीदान में हैं और आने वाला समय जो है अप्सी कासी लोक सबादों सी उत्तर पर देशेशा है दिलिप वैडियस वर्धन जी था एमारे साथ मउजूद है दिलिप आपको क्या लगता है कि यह रड़नीद क् अमेठी छोड़के राइबरेली और प्रियंका जी का कोई नाम अंकन ही नहीं कि क्यों अपनानी पड़ी तो कांगेस की अपने इंटरनल विचारभारा इंटरनल पॉलिसी है लेकिन रावज़ गांजी और प्रेंडा गांजी की एक को यहां से लड़ना था अमेठी ने तो इसकी परमपरागत की है अमेठी ने तिकि इसनी बार इस लड़ी नहीं के बहुत लंडे गैसे हारे से वो तकता है इनकी कीश सरवें बता रहा हूं कि अमेठी की इस निकालना ज़्यादा मुश्किन है अगर इस बार इस बार इस बार इस बार के हार गाते तो राहूल गांजी की राजिटी की इस लिए पूछा था परहब से की अगर राय बरेली को सुरक्षिश सीट मानी जा रही है तो आप इंसमान के चलिए जो आकड़े आते हैं राय बरेली भी इतनी सुरक्षिश सीट नहीं है कहा जाता है द्योर नो सीटे परंपरागत सीटे इस माइने में है कि कांग्रेस को आइना दिखाने का काम करती है जैसे 1977 में राज नरायन जी ने इंद्रा गादी को चुना वहराया था जैसे 1996 की बात की जाए तो कांग्रेस सीला कॉल के बेटे थे कांग्रेस मिद्वार के विक्रम कॉल हो चुना वहर गया उनकी बेटी 1998 में चुना वहर गई राइबरेली से ही और 1999 में जाके कैप्टें सतिस्तरमा चुना जितते हैं तो ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत बड़ा गड़ है तो जो दिक्कतें हमेटी में थी वही दिक्कतें फेस करनी पड़ सकते हैं राइबरेली नी भी दिलिजी पूरे उसकर प्रदेश में हैं, लेकिन अगर दिखकतों से दर दर के राजनीटी की रण फोड़ देगा, यह राजनीटी को सुभा नहीं देता है, मैं मानता हूं कि आपकी बास सही है, और जीता रहते के लगी रहती है, राजनीटी की रहती है, वही समय आज भासी जनता फा कर रहा है वहा एक रहा है संभावनाओं का खेल होता है, और एक चीज का और खेल होता है, कि आप अपने काश्वेन्सी में कितना समय दे रहे हैं, और जो पब्लिक से भरुसा दिला रहे हैं, जो वादा कर रहे हैं उसको निभा रहे हैं या नहीं चूंकि पबलिक आईना जरूर दिखाती आड़ा जाल पार्टिक प्रवक्सा की तरह रोहन संग जी मेरी बास सुनिए आप आप मुद्दे पर रही है आपको लगता है आप कर नहीं होगी का आप तो समझे नहीं आता है रोहन संग रोहन सिंग जी ने फोन कार्ट दिया उनको अब दुविदा हो रहे बात करने में फिर से हम जोड़ने की कोशिश करते हैं रोहन सिंग जी से लेकिन फिर सवाल है कि द्रीव जी इस तरह की बैवस्था जो दिख रही है जिसमें कॉंग्रेस पार्टी में उपापो की स्थिति ह केंद्री चुनाओ समिति कहती है कि राहुल गाधी से या गाधी परिवार से कि आप बताइए कौन लड़ेगा तो जब गाधी परिवार के सामने पूरी कॉंग्रेस की केंद्री चुनाओ समिति ही सरेंडर कर देती है तो क्या उमीद की जाए कांग्रेस के नेत्रों से प्रदार मंत्री बने लाग, तो हर राजिनी की पार्टी की असी कोईना को इस्टेजी होती है उस्टेजी को ना तो वो पब्लिक्री डिक्रोज करते हैं और ना हमारे आप से सामने वो रखते हैं लेकिर लगना मैंने कहा जिराजिनी की संभावनाओं का चेल होता है और जो आपने कहा जन्ता को चैस करते हैं जिसको वो रेप्रसेंट करते हैं और जवाब नहीं कि रहती हैं दिलेवी राहिनीति किसलेसक के तौर पे जुड़े हैं हम चाहते थे कि इसमें और भी गहराई ले जाया पीचर चामें तो आपको बता दे कि अमेठी में राहुल गादी के सामने चार पांच बड़ी मुस्किले या चुनौतिया थी पहला दो हजार बाइस के अमेठी के पांच विधान सभाव सीटों में कॉंग्रेस को महज 14 फिजदी उठासिल हुआ था इसमृति इरानी ने अमेठी को घर बनाया और राहुल गादी 2019 के बाद केवल दो बार अमेठी में गए अमेठी में गादी परिवार के भरोसे मंद नेता जैसे डॉक्टर संजय सिंग, जंग बहादूर सिंग, राजस्वर सिंग, दद्दन सिंग जैसे लोंग बीजेपी में सामिल होते गए यह आत्मिस्वास तोड़ने के लिए काफी होता है किसी भी बड़े देता का इसके अलावा जाती सभीकरण देख लिया जाए तो बीजेपी का परागत समढ़ कांग्रेस के लिए बड़ी चुनोती साबित हो रहा था कारण क्या है कि अमेठी लोगसभाद में सत्रह दस्मलाव यह च्छै लाक होटर हैं इन में से सबसे ज़्यादा अंसूची जात के हैं जिसमें तकरीबन 26 फिर्जदी दलित ओटर हैं जिनके बारे माना जाता है कि यह बीजेपी के पास जा रहे हैं इसके अलावा समर्ड ओटर्स की बात की जाए तो 18 फिर्जदी ब्रामण और 11 फिर्जदी छत्री एक बड़ा होट बैंक है वो पूरी तरीके से बीजेपी के लिए समर्पित दिखता है अब अगर ऐसी इस्तितियां देखी जाती हैं तोमेटी में अच्छा खासा जाती योड बीजेपी के और जाता दिख रहा है जाती समिकरल को साधना राहुल गादी के लिए बड़ी चुनावती होती यही बात मैं समझना चाह रहा था आपसे बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ मौझूद है डाके जी आखिर प्राइब रेली में आप किस तरीके से इनको बादेंगे देखिए प्रतुन जी पिछली बार कॉंग्रेस ने वहां से पाट लाग चौपिस या नो सो अठारा वोट पाए थे लोग ने भी खाते की चक्र देते हुए 3,47,948 वोट हम लोग भी पाए थे जिस कहीं न कहीं कहीं काटे की चक्र हम लोग दे रहे हैं और मैं आपको पुछना चाहता हूं कि वाइनाड में वो लोग चुनाव मैदान में थेरें चुनाव मैं खें बथे मियन में चलप से हुए सभाए तSOक जब तक चुनाव माही खरते हुए तब तक हम बिले नावल गंजी बोले हैं वाइनाड में रहूंगा रहां वाल इस नहीं चुना चिका लिए लिए किसरे मोटी और पाइला प्रीकरम पाथ करने वाले लेकिन हम चर्चा कर रहे हैं कि अमेठी से क्यों तौबा हुआ और राइबरेली जाकर कौन सी रड़नी के तहत लेकिन जब चुनाव की वारी आती है तो ये कहीं न कहीं अलग है होने का काम करते हैं हमारे साथ गोपाल करिंज जुड़े हैं प्रवक्ता कॉंग्रेस गोपाल जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका हम चर्चा कर रहे हैं कि आखिर राहुल गादी अमेठी को क्यों छोड़े राइबरेली क्यों पहुंचे क्या यह दिल का खेल था या दिमा होगी जो पाठी का फैसला होगा पार्टी के आला कमान मान sj क topping मानिये सेव लोग ने मिलकर जो फैसला लिया हो फैसला पर जारी है हम लोग हमारा चुना होगा की नहीं हम भी पर सीस्फिव तक्लिफ लग रहा है कि पहले बार गादी परिवार ने अमेठी को छोड़ दिया और पूरी तरीके से मूं मोड़ लिया बस यहीं चर्चा में अगर आप यह बात कहेंगा ऐसे तो भरून गांदी जी भी लड़े तो फिली भी जब वो नहीं लड़े तो वो प्रिवर्तन चलता रहता ह पूरा परदानमंद्री अमादाबाद से लड़ रहे तो यह दूसरे को क्या बताएंगे राय बरेली भी हमारा है मेठी भी हमारा हो सकता अंगली बार हम लड़ जाए क्सी बड़ी बात है इसमें हर बात साथ पर होना है और यह चैलेंज कर रहा हूं मैं कि भारत की जनता, और अमेठी की जनता लड़ रही है बीजेती का सूपना साफ हो जागा स्मिर्ति रानी का अमेठी तो यही मैं दिखाना चाहरा हूं किस बार अगर माने राहूल गांदी जी नहीं है वहां से तो हमारा कार करता इसी बात पे मुझे गोपाल जी आपको रोकना पड़ेगा तु ऑप मेरी बात सुने है व creation достoo 202 ॐ तो भी कि बात की जायतों फंद्रहबा से हार रही थी कांग्रेस सलोन की बात तो एक हजार नौसो दस से हाई यह तो लोग सबाद ही यह सब हो रहा है ना क्यों परिसान हो गए पाद साल में चोटे बच्चे की तरह किसी बार जो हो गया सो हो जाएगा असमिर्ति रादी नेरो माइंडेड है उनके लिए उन्होंने पार्टी के लिए कोई काम नहीं किया वहां एक माननी है संजय गांदी जी के नाम पते का पताल था उसको बंद करवाने हैं काम किया तो खड़े हो के लोगों से उट मांग रहे हैं और आप काम किये थे तो छोड आप से आए हुए हैं पूरा जीवन खपा दिये हैं आप से पहले भी कांग्रेस प्रवक्ता थे उन्होंने बता दिया पूरी कांग्रेस कोई नहीं अमेठी छोड़ रहा है अमेठी मेरी अपनी सीट है और हमेसा से आज बरुन गांदी जी के सांसत है उनके टिकट कार्ट सवाल है लेकिन फिर एक है सवाल है दिलीप जी कांग्रेस की इस रड़नीत के बाद आपको क्या लगता है जो कांग्रेस यूपी में खात्मे के कगार पे आ चुकी थी अब अपनी जमीन दुबारा उपजाओ कर लेगी या बंजर ही रहेगी दिलीप जी कांग्रेस जो यूपी में खत्म होने के कगार पे पहुँच चुकी थी क्या राहूल गादी की इस रड़नीत के बाद वाइनाट से राइबरेली आने के बाद क्या कांग्रेस के लिए उत्तरप्रदेश की जमीन उपजाओ साबित होगी या नहीं कांग्रेस उनी तो यही करती है क्यों जादित होगी तदी इसने इस तरह का इस्टेप लिया है अब साबित होगी या नहीं होगी लाइकि इतनी नहीं नहीं हो पाएगी तो इस तब प्रदेशनों के पता लुगाता है घर्मान जी तो उसके बहुत जादा भला होने वाला कि अगर राय बरेली से राहुल गादी जी नहीं आते तो ऐसा माना जा सकता था कि पूरे उत्तर भारत की इलेक्ट्रोरल पॉलिटिक्स से कॉंग्रेस बाहर हो सकती थी बोपाल जी क्या इस राय से आप इत्फ़ाक रखते हैं जी गलत बात आप बोल रहे हैं सबसे पहली बाति मैं कुछ देश से सुन रहा था मैं सबसे पहली बात जैनली कि अस्मीर्ति राश जी की जबानत होने बाली है मान brain जी को मन हुआ जब राय बरेली से लड़े तो ठीक हैness लेजए राएं भलेली चले गएं चलिए गुपाल जी आप जैसे कारकरताओं के कारण ही कांग्रेस आज खड़ी हुई है और बिजेपी को चुनोती देने के इस्तित में है लेकिन चलता सब समस्ती है और सब देख रही है आप सभी मैमानों का बहुत-बहुत धन्यवाद की आप चर्चा में जुड़े आप ल हुआ है